बढ़े हमारे बाहुजन मीडिया के लोगों से भी धनवाद कहता हूं जूट मत दिखाया करो यान क्या जूट दिखाते रहतो कि हम तो यहां खिला ढ़ा देंगे आहलाद देखो आज क्या है एक शिट नहीं जीत पाएं एक सिंगल सिट कि आज दिल्ली का रिजल्ट आया है एक से एक वक्ता गणिहां बड़े-बड़े ओजसी वासन देते हैं दिल्ली में लोग खुसी मना रहे हैं और यह लोग यहां जो हैं बताएं यह समयलन कर रहे हैं जिनका देखे जिनकी वोट नहीं उनका राज स्थापित होगया है did you कि वो लोग दिल्ली में जसन मना रहे हैं जिनका इतना सा वूर्ट है और जिनका इतना बहुंसंगे कोज़े यह अंके बफ्र साथियों एक सामने कहने का प्रयास किया था नथा कत बुद्ध के बारे में बाबा साव की पर्तिग्या के बारे में देखो क्या हुआ यह हला देंके उनके तलबे चा टें उनकी पूच बनके हम अपनी हम और इनल बात भी नहीं कह सकते हैं अपने हके हखकी बात तो छोड़ि जो का हो बोल देंगे बस होना चाहिए हमारे सिद्धान्त, विचार और हमारे लोगों के लिए ये निया है अधिकाल महा सम्मेलन, इतना प्यारा सुंदर मंच देश की राजधानी, यहां उपस्ति सभी सम्मानित सोतागन, बाउजन मीडिया के हमारे हिम्मतवर, ताकतवर संगर्शील साथी, आपके बगेर तो कोई अंदोलन सफल होता ही नहीं तो आपका पुने धन्यवाद, और आप आगे ऐसे बढ़ते रहें और हमेशा जिस्तरे से आप अवाज उठाते हैं बहुजन समाज की, ऐसे ही अवाज उठाते रहें मेरी पुने मंगल काम ना है, कल 6 दिसंबर था, डॉक्टर बावा साथ अंबेटकर जी का परिनिर्वाण दिवस मैंने सोचा कि कल का काम पूरा हो चुक है, अब तक ले साल याद करना है तो दिल्ली में अभी क्या हो रहा है, अब तक तो ठंड का भी महाँ लोग चुक है, हमारे लोग को चले जाना चाहिए था जो जिम्मेदारी थी आपकी एक दिन की वो तो पूरी कल्दी है, दो-दो दिन समेलन क्यू कर रहे हो, क्यू वक्ता बुला रहे हो, क्यू बाते कर रहे हो अब तो 364-65 दिन बात जागना है, जब पुने समेलन, पुने बाबा साब का परिन्रवान देव साएगा तब ही आना क्योंकि हमारे लोगों को लगता है कि एक दिन के सम्मेलन से, एक दिन के आंदोलन से, एक दिन के महापुर्सों के परिर्वान को मनाने से उनकी जिम्मेदारिया पूरी हो जाती है और हम दूसरे लोगों पे, दूसरे संक्टीनों पे, दूसरी पार्टी उपे चिलाते रहते हैं मैं समधता हूँ निया अधिकार मार सम्मिलन करवाने वाले साथी धन्यवाद के पात रहें इसलिए धन्यवाद के पातर हैं क्योंकि उन्हों ने ऐक प्रोग्राम बना के हम लोगों को एक ऑउसर दिया कि हम एक मंच पर आके अपनी बात को रख सके जंग में कागजी अप्राद से क्या होता है हिम्मत नड़ती आप्राद से क्या होता है क्या फरक पड़ता है कि हम यहां किस संख्या में हैं लेकिन जितने भी हैं इतने लोग तो तयार हैं सांदोल उनको चलाने के लिए इतने लोग तो तयार हैं दो दिन से महापुरुसों के मिशन पर काम करने के लिए यह बहुत जब एक-एक महापरूश संकल्प करके इतने बड़े-बड़े काम करके गए जब इतने सारे लोग जो यहाँ उपस्तित हैं और उनके परिवार के लोग उनको सुनने वाले उनको चाने वाले मानने वाले लोग धीरे-धीरे काम करते रहेंगे तो मुझे लगता है एक दिन हमारे अंदोलन सफर हो जाएगा मैं बड़ा उमीद वाला वेक्ति हूँ नाउमीद नहीं होता हूँ क्योंकि हमारे जितने पिछला अनुभाव सब कहता है जब आप मापुर्सों को पढ़ते हैं तो वे कहता है कि आंदोलन चलाना जरूरी है क्योंकि देश तो आजाज 1947 में हुआ लेकिन हमें अधिकार मिलें 1950 में तो 1950 के बाद जो आगे अधिकार मिलें सविधान में तो लागू थे लेकिन प्रैक्टिकली लागू नहीं हुए वो सब आंदोलन से मिलें समाज को समझाना चाहिए क्योंकि पुरंप्रा है महापृस्तों को याद करने की तो आज के इस मंच से मैं फूले साव अंबेट कर पहरियार माजवर काशिराम मामना रामसु वर्मा बाबु जग्दे प्रसाद जन्नाय कपूरी खाकूर मा सावित्री भाई फूले मारमा बाई सबको नवन करता हूँ क्योंकि जैसे जैसे मोसमों ठंडा होगा ठंड बढ़ती जाएगी और जब ठंड बढ़ेगी तो हमारे लोग को सबसे पहले क्योंकि अभाव में रहेगे लोग सताएगे लोग लोग तंतर में आस्ता रखने वाले लोग उम्मीद वाले लोग उनके उपर परिवार की जिम्मेदारी वो घर के बारे में भी सोचेंगे तो मुझे लगता है एक लेड़ घंटे दो घंटे के बासन से कुछ नहीं होने वाला चन्द मिल्टों में जो मुद्धे हैं मैं पूरी जिम्मेदारी से इन सभी मुद्धों का समर्थन करता हूँ इन सभी मुद्धों पे हमारा समर्थन है और जब भी इस मुद्धों को लिए कोई भी कारिकरम होगा हम अगरनी सेनी में रहेंगे चाया अंदोलन हो या कारिकरम हो जब भी हमें याद किया जाएगा हम सबसे आगे रहेंगे पिछले दो दिनों में मुझे बताने में कोई हर्ज नहीं है क्योंकि 6 दिसंबर को पूरे भारत में अपने अपने घरों पे तमाम संगटन पार्टी चनाने वाले लोग अपने अपने मुखेलों पे कारे करम करते हैं इसलिए 6 तारिक में ज़्यादा लोग नहीं जुटे और 7 तारिक में आज दिल्ली में हमारे जो लोग हैं क्योंकि उन्होंने नगर पाली का नगर निगम का चुनाव लड़ा है वो सब लोग गिंती में भी जी हैं वो सब लोग आज अपने संगर्ष की जो है समाज ने जो उनको दिया है उसके उपर निर्पर हैं इस वज़े से ज़्यादा योगदान हम लोग इस प्रोग्राम में नहीं कर पाएं लेकिन मैं आज़क साथियों से भी कहूंगा पुने जिब वो कोई कारे करम करें होसला ना थे आगे एक बार चर्चा विचार करके करें तो मैं पूरी जिम्मेदारी से कहता हूं कि समाज बहुत बलवान है समाज बहुत उर्जवान है एक नहीं हजारों ऐसे उधारन चाहिए दो प्रहल का हो चाहिए यहीं का जब दिल्ली में रवजात गुरु का टूटा तबाम उधारन है कि हमने बहुजन समाज के लोगों ने अपने जंडे और जंडे का सम्मान रखा अपने आज़कों का भी सम्मान रखा पुने सभी वक्तागणों के जो संदेश और संदेश दोनों पर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए मैं समझता हूँ वाके में हालाद नाजुक है और इन हालाद नाजुक में हमें एक ता के लावा कोई चारा दिखाई नहीं देता अल्ब जन्वन के एक जाती के साथ खड़े रहके साइध हम कामियाब ना हुपाएं लेकिन अगर हम महापुर्सों के संदेश को समझे और पुने बहुजन समायच के लोग एक जुट हो जाएं तो साइध भारत में हमारे जो आज वजूद की लड़ाई लड़ी जा रही है आने वाली पीडियों पर क्या बचे का इसकी लड़ाई लड़ी जा रही है तो साइध हमारी लड़ाई कामियाब हो जाए मैं तो अंदोलन चराने वाले सभी सातियों में उमर में सब से छोटा लेकिन मेरा प्रयास रहता है कि मैं कभी भी अपने कारिये से निराष ना करूँ मैंने तो शीखा यह है और यहीं सिखा है कि जब भी जहां विजरत पढ़े तनमंधंशे तयार रहना अपने लोग को निराष मत करना और मैं अभी भी इस परियास में लगावाँ हूँ कि राश्चेस्तर पे बहुजन समाज के लोगों में एक्ता बने और मुझे लगता है कि ये परियास भी आने वाले समय में सफल होंगे लेकिन निराजा इस बात की है कि भारत में महापुरुष भी बता है समिधान भी कहता है कि लोगतंत्र है लोगतंत्र में जिनका वोट होता है उनका राज होता है लेकिन भारत के लोगतंत्र में जिनकी संख्या ज़्यादा उन पे अन्यात्य चार भी ज़्यादा है और वो अधिकारों से भी सबसे ज़्यादा बंचित है एक मंच पर ये नाम नहीं बैटे विचार बैटे हैं व्यक्ति नहीं बैटे संदेश बैटे हैं मैं इसका इस मंच का पुने सम्मान करता हूँ क्योंकि हम उम्मीद को रखने वाले लोग हैं हमारे कंदों पर बड़ी जिम्मेदारी है तो मैं आपसे ये अन्रोध करता हूँ कि अपनी एक्ता को बना के रखिए हम सब लोग जैसा हमारे जिम्मेदार साथी ने कहा कि पूरा अंदोलन बेक्वर्ड और फार्वर्डों के बीच है और अंदोलन अधिकारों का है ना धर्म का है ना जहात का है इससेदारी का मैं इस बात को और ताकतवर तरीके से संबद करता हूँ कि आज के दलित और अधिवासी भी इस देश में पहले से अगर जोतिवा फूले को पड़े आधूनिक भारत में जो बापरूस हुए है या डोक्टर बावा साथ बेड़कर को पड़े तो उनके अंदोलन हमें शिक्षा देते हैं कि हम अतिशुद्र और शुद्र थे हम हैनोटी के लोग हों तो मैं इस बात को और ताकतर बल देता हूं कि ये पूरा अंदोलन अगडे और पिशडों का अंदोलन है और जब पिशड़े वर के लोग अधिकारों के लिए लड़ने का काम करेंगे तो जंडे और जंडे के साथ हम इस अंदोलन को सीचने का काम करें कि आने वाले नखलों को जवाब देना है लड़ाई आपकी मेरी नहीं है हम तो जागरूग सजक लोग है आने वाली पीलियों के हिस्से में क्या बचेगा महापुर्सों ने संगर्स से पेड़ लगाए और उसके फल हम लोग खा रहे हैं आज अगर प्रेम्लिय स्कूल के मिलें जो अधिकार मिलें सविदान में ये उनकी देन है अगर वास्तिक्ता में ये अधिकार चले गए तो साथ कभी किसी हेड़ मास्टर छोड़िये आई एस आई पेस का बेटा भी यहां खड़ाओ के नहीं बोल पाएगा मुझे इस मैंने बड़ी मजबूती से महसूस कि और मुझे हमेशा साथियों ने प्रेज किया कि पढ़िये क्योंकि मेरी उमर कम है तो मैं ये तो नहीं कह सकता मैं तीस साल से अंदोलन चला रहा हूं या चालिस साल से अंदोलन चला रहा हूं या बीस साल से अंदोलन चला रहा हूं मैंने तो जो कुछ भी सीखा इस मंच प में लिखावा है आगरा का कि मैं तमान तरह के अपमान अन्या आरोप सह के इस कारवा को यहां तक लेकर आप आया हूं अगर आप इसको आगे नहीं बढ़ा सकते तो इसको पीछे मत जाने देना मेरे बच्चों यही मेरा आपको संदेश है आज तो कारवा लुट चुका है भक्ती छोड़िये जाब हाला देखे क्या हो गए है वो जो नेता अधर से बाहर ने निकलते उनको आपकी और मेरी परवा नहीं आज मजबूर है हम लोग कि नियाए जनम सित अधिकार है फिर भी हम रोज लासे उठा रहे है राजिस्थान हो या मद्य परदेश या दिल्ली मैं तो दिल्ली के लोग को बदाई दूँगा मेरे समानित बंच कि आज दिल्ली का रिजल्ट आया है एक से एक वक्ता का निहा बड़े-बड़े ओजस्वी वासन देते हैं दिल्ली में लोग खुसी मना रहे हैं और यह लोग यहां जो हैं बताईए सम्मेलन कर रहे हैं जिनका देखे जिनकी वोट नहीं उनका राज स्थापित हो गया है इनका देखिए इनका होसला और इनका रास्ता देखिए कि वो लोग दिल्ली में जसन मना रहे हैं रंग लगा रहे हैं जिनका इतना सा वोट है और जिनका इतना बहुसंकर वोट है यहां थमास बीन बने बट हैं बताईए अब कह रहे हैं वोट हमारा राज तुमारा सारे म ही हैं मगर यह बताओ दिल्ली में आपके हिस्से में क्या एंसीडी में जरा दिल्ली के लोगों हाथ उठा के बताना मुझे बड़े हमारे बहुजन मीडिया के लोगों से भी धन्यवाद कहता हूँ जूट मत दिखाए गरो यार क्या जूट दिखाते रहतो हो कि हम तो यहां किला ढ़ा देंगे अहला देखो आज क्या है एक सिट नहीं जीत पाएं एक सिंगल सिट पिछलगू बनके अपने इससे की बात भी नहीं कह सकते हो मेरे साथियो एक साम ने कहने का प्रयास किया था तथा कद बुद्ध के बारे में बाबा साब की परतिग्या के बारे में देखो क्या हुआ यह हाला तो सच यह हैं उनके तलवे चाटके उनकी पूंच बनके हम प्रियाबादी और फिर भी बैठना जूतों में यह तो मैं क्या कर सकता हूं बही बताओ जब आप लोग सुधना नहीं चाहते हो मैं तो परियास कर रहा हूं और मेरे साथ हजारों साथी परियास कर रहे हैं दिल्ली में भी कि हमारे लोग जागें लेकिन आप आदा दीले को तयार नहीं हैं तो कोई बात नहीं हम फिर जगाएंगे फिर आपके बीच में जाएंगे थिर समजाने का काम करेंगे क्योंकि अगर इस कामकों पढ़ए लिखें लोग नहीं करेंगे तो किन से उम्मीद करें वो लोग जो सुबह उटके काम पे निकल जाते हैं ये तो पूरा समाज आर्थिक रूप से कमजोर है थोड़ा बोता अगर आरेक्शन से जो नोकरी मिली उसके कारण बन पाया है इसलिए जो पढ़े लिके सजग लोग है उनकी जिम्मेदारी बनती है कि अपनी जिम्मेदारी को समझें जैसे बहुजन मीडिया ने अपनी जिम्मेदारी को समझा बहुजन नेता भी अपनी जिम्मेदारी समझे अपनी रोजी रोटी अपनी तयार की गई संपत्ती अपने परिवार की चिंता छोड़के समाज की चिंता करें क्योंकि अगर हम इनकी चिंता करते हैं और इनकी चिंता करने वाला नेता कभी समाज का भला नहीं कर सकता है मैं आपको गारंटी देता हूँ आप मेरी बात को याद रखना जो परिवार की और अपनी संपत्ती की परवा करेगा मेरे उपर कितने आरोफ लगा लो कितनी बुराई कर लो कितने ही जो है तमाम तरह की मुसीबते खड़े कर दो लेकिन पूछो आने वाली पीडिया आपसे भी पूछेंगी आप जहां भी हैं जिस दल में भी हैं वहीं बैटके दूधरे लोगों से सीख लेके अपने समाज के बारे में सोचो एए मेरे बाउजन समाज के लोगों कारवाल लुट चुका है इबियम पे रोते रहो अरक्षन पे रोते रहो किसी और चीज़ पर रोके रोते रहो किस वोट से इस देश में आपका राज आएगा और इस उम्मीद के साथ चल गए कि आने वाली पीडिया समझेगी कहां दस दोक्टर दस इंजिनियर दस वकील जिस सभाज में तयार हो जाएंगे उनको कोई नहीं रोक सकता बताओ रुके नहीं रुके हो आज लाखो डॉक्टर लाखो अंजिनियर लाखो वकील है मगर बताओ नहीं मिल रहा है मेरे काबिल साथ यहां बैटे है कह रहे थे एव डबलू इस पे फैसला आएगा हमारे पक्स में और एक दो काबिल और बैटे वो हस भी रहे थे कहें कि यह गुम्रा करें है कोई फैसला नहीं अगर वाके में नहीं आया कलोजियम सिस्टम भी इसमें है लेकिन उनको चैलन्ज कहां से करोगे उसकी ताकत बता दो कहां है इस देश में सडकों से नारे लगते हैं और कानून सदनों से बनते हैं आप इससे बड़ा सम्मेलन करो जिनको कुछ देना नहीं वो नहीं देंगे लेकिन अगर आप अपनी ताकत बना लोगे और कानून बनाने की हैस्चत में चले जाओगे फिर आपके लोग के हादे से फैले नहीं रहेंगे तो मैं मेरे सोवे बहुजन समाज के लोगो चाहे कितनी भी जिन्दा करो कितना भी विरोध करो लेकिन हालात देखो कि आज हालात क्या है और मेरा पूरा भरोसा है कि बाबा साब अम बेटकर ने एक बात कही थी कि 21 सदी हमारी है ये 21 सदी चल रही है हम रहे ना रहे आप उम्मीद रखो जो इधर बैठे है वो भी और जो इधर बैठे है वो भी ये देश भी सलामत रहेगा हमारा राज भी आएगा और मापुरसों का सफना पुरा क्योंकि बाबा साम बेटकर जूटे नहीं हो सकते उनकी उलादे जूटी हो जकते हैं न highक उलादे सची Allah उलादे भी जूटी नहीं है और बाबा साम बेटकर भी जूटे नहीं अगर ज्यादा लोग नहीं कर रहे हैं खुश तो कर रहे हैं और जो दाउपे लगाके कर रहे हैं उनकर भी भी धिनेवाद पुने आयोकों का धन्यवाद इस उम्मीद के साथ कि सजग रहे जिम्मधार बनी अपनी जिम्मधारी को समझे जो महापुर्सों के अंदोलन से आपको मिला है उसके बाद आपके जिम्मधारी बनते की समाज की जिम्मधारी भी आपकी है उन्हें फिर मुलाकात होगी जै भीम, जै भारत, जै बंडल, जै सविधान, जै जोहार, निला सलाम, धन्यवाद